नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट पर वर्क करने के लिए आपको कुछ थंब रूल्स की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे थंब रूल्स जो आपको साइट पर वर्क करने में आसानी हो, आप आसानी से वर्क कर सकें, आप एक पोजीशन पर स्टैंड कर सकें, इसलिए आपको हम कुछ थंब रूल्स प्रोवाइड कर रहे हैं। हमारा टारगेट है मिनिमम आपको टॉप हंड्रेड thumb rule provide करना, ठीक है। यदि आपने हमारा पार्ट फर्स्ट एंड सेकंड नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर जरूर चेकआउट कीजिए, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो स्टूडेंट, हम बात करने वाले हैं आज, आपको जो वीडियो में कंटेंट मिलने वाला है वो है कि आप किस तरीके से किसी भी मटेरियल का यूनिट वेट याद कर सकते हैं। मटेरियल का यूनिट वेट निकालना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि आपको यदि किसी भी मटेरियल का एक अमाउंट निकालना है, उसका वॉल्यूम निकालना है, तो आपको यूनिट वेट पता होना चाहिए। जैसे सीमेंट का यूनिट वेट पता होना चाहिए, स्टील का पता होना चाहिए, सैंड के साथ एग्रीगेट का भी पता होना चाहिए, ठीक है। साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि आपकी जो स्टील रॉड होती है उसकी लेंथ कितनी होती है, उसका वेट कितना होता है यदि आप एक मीटर के हिसाब से लेंथ निकालेंगे। बाय फॉर्मूला में देखेंगे, मीटर में, फीट में, I S code के अकॉर्डिंग सारी हम चीज़ें बातें करेंगे, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको सभी चीज़ें समझ में आए, ठीक है। आपसे लास्ट रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन स्टूडेंट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अब हम चलते हैं हमारी स्क्रीन पर, वहां पर सारी चीज़ें हम समझते हैं।
पहले हमें समझना है unit weight for quantity calculation. यदि आप किसी भी मटेरियल की क्वांटिटी निकालना चाहते हैं तो आपको यूनिट वेट पता होना चाहिए। विदाउट यूनिट वेट आप किसी भी मटेरियल की क्वांटिटी को नहीं निकाल सकते, ठीक है। तो देखिए, हमें सबसे पहले जो यूज होता है, हमने एकदम सीक्वेंस में आपको बताया है, सीमेंट, फिर सैंड, फिर एग्रीगेट, ठीक है, फिर स्टील यूज होता है, इसके साथ फिर हम वाटर यूज़ करते हैं। इन सभी का मिक्सचर पीसीसी, इन सभी का मिक्सचर आरसीसी, ठीक है ना, और ब्रिक वर्क और लास्ट में सीमेंट मोटार। हमने इतने मटेरियल आपको बताए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए, सीमेंट की जो यूनिट वेट होता है वो होता है चौदह सौ चालीस, सब आएगा आपको यूनिट वेट आए में केजी पर मीटर क्यूब में। सैंड के लिए है आप चौदह सौ से सोलह सौ। दो वैल्यू क्यों है? क्योंकि ये जोन पर डिपेंड करती है, आपकी जोन वन की है, टू, थ्री, फोर की है, उस हिसाब से आपको इसकी यूनिट वेट लेना है। एग्रीगेट सोलह सौ से सत्रह सौ पचास तक, इसके लिए दो क्यों है? क्योंकि इसमें आपका साइज मैटर करता है कि आपका क्यूबिकल साइज है, किस तरीके का है, बारीक पत्थर तो नहीं है, इस तरीके से आपको यूनिट वेट ध्यान में रखना है। स्टील का जो आपका सरिया होता है उसका होता है कितना, सेवन एट फाइव जीरो, वाटर के लिए वन थाउजेंड। पीसीसी, पीसीसी के क्या होती है? प्लेन सीमेंट कंक्रीट, मतलब सीमेंट सैंड एग्रीगेट, स्टील उसमें नहीं होगा।
आरसीसी में स्टील होगा सीमेंट सैंड एग्रीगेट और वाटर के साथ, उसकी कितनी होती है यूनिट वेट? 2500 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। ब्रिक्स के लिए होती है आपकी 1600 और सीमेंट मोटा मतलब सीमेंट है उसमें सैंड है और वाटर है, उसकी कितनी हो जाएगी? 2000 केजी पर मीटर क्यूब। ठीक है, इसका लास्ट में आप वीडियो के लास्ट में आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि आपके पास नोट्स बने रहे, क्योंकि यही चीज़ आपको है। हम हंड्रेड Thumb Rule आपको बताने वाले हैं पूरे पार्ट्स में, ठीक है ना। जितने भी पार्ट्स आपके आने वाले हैं उसमें हम आपको टोटल हंड्रेड कोशिश करेंगे हम उससे ज़्यादा ही बताएं ताकि आपको साइट पर वर्क करने में कोई प्रॉब्लम ना जाए। अब हम देखते हैं यहाँ पर कवर्ड फॉर रिइंफोर्समेंट, मतलब कवर जो होता है, जो कवर ब्लॉक होता है, मतलब हमें कितना कवर देना पड़ता है अलग अलग एलिमेंट में। फुटिंग के लिए पचास एम एम, कॉलम के लिए चालीस एम एम, बीम के लिए पच्चीस एम एम, स्लैब के लिए पंद्रह और स्टेयर केस के लिए पंद्रह एम एम प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है, बाकी ये सभी आपको जो कवर होते हैं ये ड्राइंग में दिए जाते हैं, लेकिन यदि आपके पास ड्राइंग नहीं है और आपको साइट पर चेक करना है तो आपको ये चीज़ें चेक करना है। अब कवर क्या होता है इसके बारे में हम थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता देते हैं। देखिए स्टूडेंट, मान लीजिए कि ये कोई आपकी बीम है, ठीक है, ये बीम है आपकी, इसमें आपका सरिया यहाँ पर लगा हुआ है, एक एक सरिया यहाँ लगा है, एक सरिया यहाँ लगा है, एक सरिया यहाँ लगा, ठीक है। इसके बाद ये क्या है आपकी स्टिरप्स, और इसके बाहर आपका क्या आएगा, कंक्रीट, ठीक है। तो आपका जो रिइंफोर्समेंट है यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपकी क्या कहलाती है, कवर। मतलब आपको इस रिइंफोर्समेंट से बाहर तक की एज के लिए आपको 15 से 50 एम एम तक का कवर दिया जाता है अलग अलग एलिमेंट के लिए, ठीक है ना। ये वाला एक ये एक ये, ताकि आपका जो रिइंफोर्समेंट है वो बाहर ना निकले और उसमें किसी प्रकार का कोई नुकसान या लॉसेस वगैरह ना हो, ठीक है। इस तरीके से हम इसमें कवर प्रोवाइड करते हैं। अब हम नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। देखिए हमारा नेक्स्ट पार्ट है calculation for unit weight of steel bar. जो आपकी स्टील बार होती है उसका वेट कितना होगा, किस तरीके से हम निकाल सकते हैं, ये आपसे इंटरव्यू में भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो देखिए हमने यहाँ पर डिफरेंट टाइप्स के डायामीटर लिए हैं और उनका यहाँ पर आपको यूनिट वेट निकाला हुआ है, ठीक है ना, आप देख सकते हैं, इसको आप लिख लीजिए। अब हम आपको यहाँ पर ये चीज़ बता देते हैं कि स्टील बार का यूनिट वेट हम निकालते कैसे हैं। देखिए एक फॉर्मूला होता है आपका D square divided by one sixty two per metre, मतलब आपकी जो भी लेंथ होगी पर मीटर में निकलेगी, मतलब एक मीटर में इतना किलो आपका वजन होगा यदि आपका आठ एम एम का सरिया है, ठीक है।
टोटल एक बार कितने की होती है, पूरी स्टील बार जो आती है आपकी साइड पर वो 12 मीटर की होती है, ठीक है ना। 12 मीटर का निकालना है तो आप इसका मल्टीप्लाई 12 से कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट है आपका, यदि आपको यूनिट वेट काय में निकालना है, पर फीट में निकालना है, तो पर फीट में आएगा D square divided by five three three, ठीक है। इस तरीके से आप इसका फॉर्मूला निकाल सकते हैं। हम आपको एक एग्जांपल बताते हैं। यदि मान लीजिए आप आठ एम एम का वेट निकालना चाहते हैं इस फॉर्मूले से, तो हम आपको बताएंगे, तो एट इंटू एट, ठीक है, वन सिक्सटी टू, ठीक है, पर मीटर लेंथ के लिए निकालना है, तो सिंपल सा इसका मल्टीप्लाई करके डिवाइड कीजिए, आपका पर मीटर में निकलेगा, है ना। अब आपका एक बार आती है पूरी बारह मीटर की, तो आप इसको यहाँ पर बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो पूरी एक सरिया जो आपका साइड पर आता है, आपने देखा होगा कि ट्रक में जो आता है उसका पूरा यूनिट वेट निकल जाएगा एक सरिये का। ऐसे जितने भी नंबर आप सरिये हैं आपके साइड पर या फिर ट्रक में जिसका वेट निकालना है, तो आप इस तरीके से उसका निकाल सकते हैं, ठीक है। आपको ये चीज़ें पता होना चाहिए, ठीक है। अब आपके लिए एक चीज़ हम आपको ये बताना चाह रहे हैं कि 25 एम एम तक हमने प्रोवाइड किया है, आप हमें 32 और 40 एम एम का वेट निकाल के बताएंगे फीट में और मीटर में, ठीक है। कमेंट सेक्शन में आप हमें बताइए, ठीक है। यदि आप कमेंट सेक्शन में हमें इसका आंसर बताते हैं तो आप आपके नाम के साथ हम आपका यहाँ पर इंट्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। और आपका जो भी क्वेश्चन होगा वो हम आपको पूरी पूरी तरीके से सोल्व करेंगे। तो आप यहाँ पर इसको ध्यान में रखिए, इस तरीके से निकाल सकते हैं और हमें बत्तीस और चालीस एम एम का यूनिट वेट आप निकाल के बताएंगे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। देखिए स्टूडेंट, क्या होता है नेक्स्ट में कि क्यूब डायमेंशन टॉलरेंस क्या होना चाहिए, प्लस माइनस टू एम एम। अब इसका मतलब क्या है इसको यहाँ पर समझिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। देखिए स्टूडेंट, आप आपका जो कंक्रीट होता है उसकी टेस्टिंग करने के लिए यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन पर कंप्रेशन मशीन में आप क्या क्यूब की टेस्टिंग करते हैं। अब उस क्यूब में आप डिफरेंट टाइप्स के क्यूब बना रहे हैं, मतलब आपका जो क्यूब का साइज होता है, ये क्यूब है मान लीजिए आपका, ठीक है, तो इसका साइज क्या होगा, 150 fifty M M by one fifty M M by one fifty M M, ठीक है, ये रहता है। अब इस तरीके से आपने मान लीजिए तीन क्यूब बनाए हैं, तीनों को आप टेस्ट कर रहे हैं। अब तीनों पर टेस्ट करने के लिए आपकी जो वैल्यू आएगी कुछ ना कुछ डिफर आएगी, अलग अलग आती है, ठीक है ना। तो कितना आप मान सकते हैं कि इतना चल जाएगा, तो प्लस माइनस टू एम एम का यदि आप टॉलरेंस लेकर चलेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। कितना साइज होता है हमने आपको बता दिया। कितने दिन तक क्यूरिंग करते हैं क्यू क्यूब की, 28 डेज तक आपको क्यूरिंग करना है, उसके बाद आपको टेस्टिंग करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है हमारा स्टैंडर्ड स्टेयरकेस स्लोप, 25 डिग्री से 40 डिग्री तक आपका स्लोप दिया जाता है। अब कैसे दिया जाता है, हमें किस तरीके से फाइंड आउट करना है, इसके लिए हमने वीडियो बना रखा है। स्टेयरकेस की प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप जरूर चेकआउट कीजिए, ठीक है ना, कि किस तरीके से हम स्लोप निकाल सकते हैं। अब स्टेयरकेस में हम बात करते हैं कि राइजर भी होता है और आपका ट्रेड भी होता है। तो ये किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, कितने नंबर ऑफ राइजर होते हैं, ट्रेड होते हैं, हमें डॉगलेग स्टेयर कैसे बनाना है, कम से कम जगह में हम कैसे स्टेयर बना सकते हैं, सभी के बारे में डिस्कस कर किया हुआ है। एक प्लेलिस्ट आपको हम नीचे प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका एक इंच में आठ सूत होता है, एक सूत में आपका three point one M seven M M होता है। ये आपका कन्वर्जन यूनिट है, ये आपको ध्यान में रखना है। एक वीडियो और आएगा आपका जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ आपको यूनिट कन्वर्जन करना सिखाएंगे, ठीक है ना, तो आप हमारे साथ बने रहिए। नेक्स्ट आता है पैरापेट वॉल। पैरापेट वॉल क्या होती है, जो आपकी छत पर लगी हुई रहती है, जो बाउंड्री पूरी कहलाती है, वो आपकी पैरापेट वॉल कहलाती है। उसकी मिनिमम वन मीटर हाइट होना चाहिए, इससे कम आपको प्रोवाइड नहीं करना है, ठीक है। यदि कम करते हैं तो आपके घर में यदि कोई बच्चा वगैरह है छोटा, उसको गिरने की दिक्कत हो सकता है कि वो गिर सकता है, है ना। तो सभी और आप खड़े रहते हैं तो आपको प्रॉपर तरीका रहना चाहिए उसके लिए, इसलिए आपको एक मीटर मिनिमम आपको देना पड़ता है। नेक्स्ट आता है हमारा लिंटल थिकनेस। अब लिंटल क्या होता है, देखिए आपका जो कोई भी डोर होता है, ठीक है ना, डोर या फिर कोई विंडो, डोर मान लीजिए डोर है, इसके ऊपर आप क्या करते हैं कि एक बीम प्रोवाइड कर देते हैं ताकि ऊपर से जो लोड आ रहा है ब्रिक्स का या स्लेब का जो भी, वो डायरेक्ट गेट पर ना पड़े, डोर पर ना पड़े, ठीक है ना। इसको रजिस्ट करने के लिए हम यहाँ पर एक क्या प्रोवाइड कर देते हैं, छोटी सी के बीम प्रोवाइड कर देते हैं। वो बीम ही क्या होती है, हमारे लिंटल होती है। तो उस लिंटल के थिकनेस आपको मिनिमम डेढ़ सौ एम एम देना ही देना है, इससे कम का टॉलरेंस यहाँ पर नहीं चलेगा, ठीक है ना। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है क्योंकि यही साइड पर आपको वर्क करने के लिए मजबूत कर सकती है। आपको किसी भी इंटरव्यू में सारे क्वेश्चन यही पूछे जाते हैं, ठीक है ना। Thumb Rule के अकॉर्डिंग आप वर्क करेंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा लेंथ ऑफ क्रैंक बार। अब ये क्रैंक बार क्या होती है, हमने आपको कल की वीडियो में ये बताया है पार्ट टू में कि जो आपका स्लेब होता है, मान लीजिए ये आपका क्या है, एक स्लेब है, इसमें आपने यहाँ पर प्रोवाइड की हुई है, आपका टू वे स्लेब है, तो चारों तरफ से आपका क्या रहता है, बीम रहती है, और आपने इस तरीके से यहाँ पर एक प्रोवाइड किया हुआ है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये जो लेंथ होती है ये वाली, ये क्या होती है, आपके क्रैंक बार में आती है। तो उसकी लेंथ कैसे निकालेंगे, इसकी zero point four two D, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा minimum dia of dowel bar. अब ये डोवेल बार क्या होता है, आपने रोड की कंस्ट्रक्शन में देखा होगा स्टूडेंट कि जो आरसीसी पेमेंट होता है या आरसीसी का रोड होता है, उसमें इस तरीके से सरिये बाहर निकले हुए रहते हैं। तो ये जो सरिये बाहर निकले हुए रहते हैं वो बॉन्डिंग के लिए, रजिस्ट करने के लिए लोड को दिए जाते हैं। उसका जो मिनिमम डाया है वो कितना होना चाहिए, बारह एम एम का होना चाहिए, ठीक है। एक चीज़ हम आपको यहाँ पे बताना भूल गए हैं कि आपकी जो क्रैंक बार है उसमें ये जो डी होता है वो क्या होता है आपका slab thickness minus two into cover. अब देखिए थिकनेस ऑफ कवर एक सौ पच्चीस एम एम आपको थिक स्लैब की थिकनेस आपको 125 एम mm देना ही देना है, इससे कम नहीं चलेगी। टू इंटू कवर, कवर आपको कितना प्रोवाइड किया जाता है स्लैब में, 25 एम एम का। तो जो भी वैल्यू आप निकलेगी यहाँ से उसको यहाँ पर रख के हम 0.42 से मल्टीप्लाई करके ये वाली लेंथ निकाल सकते हैं। मतलब यदि आपके, आप वर्क करा रहे हैं तो आप जो लेबर है, जो सरिया काट रही है, बना रही है, उसको बोलेंगे कि आपको इतना सरिया यहाँ से मोड़ना है, ठीक है ना। तो I hope आपको आज का ये वीडियो समझ में आया है, जिसमें काफ़ी हमने अच्छे क्वेश्चंस लिए हैं कि लेंटल की थिकनेस क्या होती है, क्यूब डायमेंशंस क्या होना चाहिए, टॉलरेंस कितना होना चाहिए, स्टेयरकेस के बारे में बताया, साथ ही साथ हमने यूनिट वेट के बारे में बताया। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for the watching.